हेलो दोस्तों, welcome to C for career your ultimate stock market motivation. दोस्तों आज सबको पता है कि निफ्टी जबरदस्त फॉल हुआ है, बैंक निफ्टी जबरदस्त फॉल हुआ है और ऑलमोस्ट सारे स्टॉक फॉल हुए हैं। Reason being behind the news came from America and वो न्यूज़ क्या थी? वो न्यूज़ ये थी कि जो अमेरिका की सबसे बड़ी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है फिच, उसने अमेरिका की क्रेडिट रेटिंग को घटा दिया है, ट्रिपल ए से ए प्लस कर दिया है। और बस उसी के कारण पूरे एशियन बाजार में, पूरे यूरोपियन बाजार में, इंक्लूडिंग अमेरिकन मार्केट, पूरा का पूरा मार्केट धराशायी हो गया। Okay, so this was a news and news is very important factor in stock market. Okay, तो इसे कभी इग्नोर मत करना। 3.56 लाख करोड़ ऑफ दलाल स्ट्रीट्स सब उड़ गया, ठीक है ना। तो न्यूज़ को पकड़िए जरूर, जैसे ही आपको समझ में आ जाए कि न्यूज़ नेगेटिव है तुरंत आप तो एग्जिट कर सकते हैं उस टाइम के लिए, और जैसे ही मार्केट नीचे मूव करेगा उसके बाद री एंट्री बन जाती है, ठीक है ना। तो देखिए Fitch downgrade US credit A A plus, इतनी सी न्यूज़ थी और इसने पूरा मार्केट धराशायी कर दिया। न्यूज़ छोटी सी नहीं है because it's belongs to a largest economy in the world, number one economy in the world America है। अगर उसकी क्रेडिट रेटिंग पर कुछ भी आंच आएगी छोटी मोटी तो पूरा वर्ल्ड हिल जाता है। तो हमारा स्टॉक मार्केट भी हिल गया और अब निफ्टी काफ़ी नीचे आ गया, सपोर्ट वगैरह तोड़ दिया, डाउन ट्रेंड लाइन थी, ई एम ए ट्वेंटी का सपोर्ट लेकर जा रहा था वो भी तोड़ दिया। अब कल क्या हो सकता है वो हम डिस्कस करने वाले हैं, पूरा वीडियो अंत तक देखना। पहली बार जुड़ रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लेना चैनल को और इंस्टाग्राम पेज को फॉलो जरूर कर लेना। देखिए दोस्तों, डेली का चार्ट मैंने लगाया हुआ है। अब देखिए हुआ क्या, हमें करना क्या, सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें तीन लाइन ड्रॉ करनी है दोस्तों अपने चार्ट पर। ये ग्रीन लाइन है लो, आज का लो, ठीक है। ये ब्लू लाइन है आज का क्लोजिंग प्राइस, और ये रेड लाइन है आज का हाई। ओके, अब देखिए दोस्तों मार्केट गिरा, मार्केट जबरदस्त गिरा, ऑलमोस्ट नाइन नाइन हंड्रेड पॉइंट के ऊपर चला गिर गया था, उसके बाद रिकवर हुआ है, ठीक है। लेकिन ये गिरा उसके बाद एक पॉइंट तक ही गिरा, उसके बाद फिर ऊपर चला गया, ठीक है ना। देखिए विक बन गई, तो इसका मतलब जहां पर ये लो है this is the major support, major support for Nifty right now. ये green line is the major support, तभी ये इसके नीचे नहीं गया। ओके, अब ये जो रेड लाइन है this is the high. Nifty ने ऊपर जाने की भी कोशिश करी मॉर्निंग में, लेकिन नहीं गया because this is a major resistance. समझ गए ना बात? नीचे नहीं गया इस पॉइंट से मतलब मेजर सपोर्ट, ऊपर नहीं गया इसका मतलब मेजर रेजिस्टेंस। सो ये चीजें सबसे पहले लोकेट करिए और क्लोजिंग प्राइस लोकेट करिए जहां पर क्लोज हुआ है, ठीक है ना। ये तीन चीजें बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हमें बताती हैं। देखिए अब क्या हुआ, ये ब्लैक वाली लाइन है ई एम ए ट्वेंटी की, जिस पर निफ्टी सपोर्ट लेकर चल रहा था और जिसके कारण ऊपर तक गया अराउंड 19,998, 20,000 टच नहीं कर पाया, उसके बाद नीचे आ गया, ठीक है ना, डाउन ट्रेंड में आ गया, ठीक है। ई एम ए ट्वेंटी को भी तोड़ दिया है, ठीक है। लेकिन अभी नीचे एक और ग्रीन लाइन जो चल रही है वो है ई एम ए फिफ्टी, जो अभी स्टॉक इसके ऊपर ही है, ठीक है ना, इसके नीचे नहीं आया है, ठीक है। अब कल क्या हो सकता है, ठीक है ना, कल को समझने के लिए हमें देखना पड़ेगा लोअर टाइम फ्रेम्स, ठीक है। तो हम चलते हैं फोर आवरली पर, हाफ डे के टाइम फ्रेम पर, और देखते हैं क्या हुआ है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक चीज दिखाता हूं आपको। यहाँ पर देखिए एक पिन बार बना है जो सपोर्ट से प्राइस रिजेक्शन हुआ है और एक हैमर बन गया है, ठीक है ना। और हैमर अगर आपने नहीं पता हैमर क्या करता है तो आपको हैमर की जो लिंक है कैंडलस्टिक पैटर्न की, मैंने पूरा डिटेल वीडियो बनाया है, पूरा आराम से समझिएगा हैमर के बारे में, पूरी बारह की बारीकियां और सीक्रेट्स बताएं, वो समझ लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा हैमर करता क्या है अगर वो डाउन ट्रेंड पे बॉटम पे सपोर्ट पे बन जाए। तो सपोर्ट पे हैमर बना है, लंबी सी विक है, छोटी सी बॉडी है, परफेक्ट हैमर बना है, ओके। और प्राइस रिजेक्शन हुआ है, मतलब बायर्स एंटर कर गए। बायर्स ने इसके नीचे नाइनटीन फोर ट्वेंटी वन जो भी इसका ये लो था, एक मिनट देख लेते हैं क्या लो था, 19423.55, इससे नीचे जाने से मना कर दिया, ठीक है। अब कल क्या हो सकता है, अगर हैमर बना है तो अब कल की कैंडल अगर इसके क्लोजिंग प्राइस के, इसके जो क्लोजिंग प्राइस है इसके अगर ऊपर ओपन होती है तो वी कैन अंडरस्टैंड कि थोड़ा ऊपर जाएगा, और अगर इसके हाई को तोड़ देती है तो समझ लेना कि फिर मार्केट ऊपर की तरफ भाग रहा है, ठीक है ना। तो अभी ये जो रेंज है रेड कलर और ग्रीन कलर की जो हाई और लो की जो रेंज है, अगर हमारा जो हैमर बना हुआ है ना, अब हैमर की कंडीशन देखिए दोस्तों क्या है कि जो अगली कैंडल बने वो प्रीवियस कैंडल का हाई तोड़ दे, that is the very important condition for Nifty to recover again. तो अभी हाई उन्नीस छः सौ बयासी दशमलव आठ पाँच का लगा हुआ है, तो अगर इसको तोड़ देती है कल कोई भी कैंडल आने वाली, इसके हैमर के बाद जो भी कैंडल बनती है अगर इसको तोड़ देती है तो हम समझ सकते हैं कि हैमर, और उसके बाद अगर क्लोज हो जाता है, सपोज डे में क्लोज हो जाता है, तो समझ लीजिए कि फिर अपवर्ड ट्रेंड ऊपर स्टार्ट हो गया है, मतलब ऊपर की तरफ ट्रेंड स्टार्ट हो गया। और अगर ये हैमर का लो तोड़ देते हैं, कल ये लो टूट जाता है उन्नीस चार सौ उन्नीस बाईस चार सौ बाईस ये भी टूट जाता है, तो फिर समझ लीजिए कि निफ्टी डाउन ट्रेंड में आ चुका है, ठीक है ना। So this is the thing, क्योंकि हैमर ने थोड़ा इंडिकेशन तो दे दिया है, लेकिन हैमर अकेला कुछ नहीं कर सकता, इसकी अगली कैंडल का हमें वेट करना है, तो कल का तो वेट करना ही पड़ेगा, ठीक है। और शॉर्टर टाइम फ्रेम में चलते हैं, पंद्रह मिनट पर चलते हैं और देखते हैं क्या हमें दिख रहा है। देखिए पंद्रह मिनट पर तीन सवा दो, यहाँ देखिए ये टू दो बजे की कैंडल है, उसके बाद सवा दो के बाद से बाइंग आई है और फिर एक ग्रीन कैंडल रेड कैंडल पर क्लोज हुआ है, ठीक है ना। और ई एम ए ट्वेंटी का जो सपोर्ट था वो भी टूट गया है क्योंकि क्लोजिंग नीचे दी हुई है, ठीक है ना। सो, कल हो सकता है कि निफ्टी वहीं का वहीं जहां आज क्लोजिंग दी है वहीं का वहीं मूव करे, उसी के आसपास रहे, और नहीं तो जो हैमर बनी है बॉटम पर उसको सपोर्ट मानकर आगे बढ़ सकता है। देखिए पाँच मिनट के भी अच्छी खासी आफ्टरनून में दो ढाई बजे के बाद अच्छी बाइंग आई है, ओके। उसके बाद फिर एक छोटा सा हैमर बना और फिर सेलिंग स्टार्ट हो गई। और इसने ई एम ए फिफ्टी का सपोर्ट लिया हुआ है, ई एम ए फिफ्टी के सपोर्ट पर टिका हुआ है पाँच मिनट के चार्ट पर, ठीक है। सो थिंग इज दैट कि अभी मिला जुला है कि यहाँ पर सपोर्ट भी लिया हुआ है, ठीक है, और फोर आवरली की चार्ट पर आपका रिजेक्शन मिला है, हैमर बना हुआ है, ओके। और आपकी डेली की चार्ट पर ये बियरिश कैंडल बनी हुई है, ठीक है। वीक पर एक बार देख लेते हैं, इसका असर वीक पर भी हुआ है। वीक पर भी देखिए बियरिश कैंडल बनी है, सपोर्ट लिया हुआ है, ठीक है। और मंथली कैंडल पर भी अब हल्का बियरिश होना शुरू हो गया है, निफ्टी रेड कैंडल बन चुकी है, ठीक है ना। तो अभी निफ्टी के हालात थोड़े सही नजर नहीं आ रहे हैं, ओके। अब अप ट्रेंड तभी होगा जब उन्नीस छह सौ ये वाला लेवल, जो आज का जो हाई है ना, आज का उन्नीस छह सौ अठहत्तर जब टूटेगा तब निफ्टी अप ट्रेंड में कहलाएगा, क्योंकि अब निफ्टी का Downtrend Started हो गया। अगर मैं आपको लाइन दिखा दूं तो देखिए lower lows lower high, lower lows lower highs lower lows, this is called down trend. ये पूरा डाउन ट्रेंड की पिक्चर है, ठीक है। ये एक डाउन ट्रेंड का संकेत है, ठीक है ना। तो ये डाउन ट्रेंड में आ चुका है, ठीक है। तो अभी हमें बस कल की कैंडल का वेट करना है। कल की कैंडल बहुत इंपॉर्टेंट कैंडल रहेगी दोस्तों, उसके बाद आप अपना प्लान करिए, ओके, निफ्टी में ट्रेड अकॉर्डिंगली, ठीक है। बैंक निफ्टी भी देख लेते हैं। बैंक निफ्टी भी निफ्टी को ही फॉलो कर रहा है क्योंकि ट्रेंड तो डाउन ट्रेंड बन चुका है। देखिए इसका सपोर्ट, इसका लो आज का, इसका क्लोजिंग, इसका हाई, लो से सपोर्ट लिया हुआ ई एम ए फिफ्टी की लाइन देखिए दोस्तों, ग्रीन लाइन है, ई एम ए फिफ्टी की लाइन, यहाँ से सपोर्ट ले रहा है, ओके। और इसका जो हाई है 45404, इसको तोड़ना पड़ेगा तब ये अप ट्रेंड में आ सकता है, ठीक है। इसको भी फोर आवर के चार्ट पर हम देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर भी हैमर बना हुआ है, विक्स लंबी है, रिजेक्शन मिला है सपोर्ट से। तो कल की जो कैंडल डिसाइड करेगी, अगर इसकी प्रीवियस कैंडल का हाई तोड़ देती है, वही है यार 45404 को तोड़ना पड़ेगा, तब कहीं जाकर निफ्टी अप ट्रेंड में आएगा, जो कि बड़ा लंबा टास्क है। तो मुझे नहीं लगता कि कुछ ज़्यादा होने की संभावना है, क्योंकि न्यूज़ बड़ी निगेटिव आई है आज। तो ये हैमर को अब आपको अगर ट्रेड करना है तो अगली कैंडल का वेट करना पड़ेगा, ठीक है, नहीं तो डाउन ट्रेंड में तो आ ही चुका है। देखिए Downtrend is started. अगर आप, सॉरी मैंने लाइन में लगाना है, ये देखिए lower lows lower highs lower lows lower highs फिर लोअर लोज, है ना। सो ये डाउन ट्रेंड की निशानी है, ओके। अब सपोर्ट तो इसने ले लिया है। पंद्रह मिनट का चार्ट और देख लेते हैं। पंद्रह मिनट पर भी अच्छी खासी बाइंग आई है, but these are not the strong buyers, okay ना, these are very weak buyers because उसके बाद फिर क्लोजिंग आपने रेड में ही दी है, ठीक है ना। एंड ई एम ए 20 का सपोर्ट इसने लिया हुआ है। 5 मिनट के चार्ट पर भी देख लेते हैं। 5 मिनट के चार्ट पर ई एम ए 20 के ई एम ए 50 से सपोर्ट लिया है। देखिए निफ्टी और बैंक निफ्टी एग्जैक्टली एक दूसरे को फॉलो कर रहे हैं, मतलब ट्रेंड को पक्का कर रहे हैं कि डाउन ट्रेंड में है अभी, ओके। अब हैमर को अगर हमें ट्रेड करना है, जो 4 घंटे की चार्ट पर बना है, अगर इस हैमर को ट्रेड करना है तो अगली कैंडल इसका हाई ब्रेक करना चाहिए बस, और कोई ऑप्शन नहीं है। पैंतालीस चार सौ चार के ऊपर निफ्टी बैंक निफ्टी को जाना पड़ेगा, तब कहीं जाकर आपकी पॉजिटिव मूव की ट्रेनिंग बनेगी, नहीं तो शॉर्ट सेलिंग के लिए आप तैयार रहिए, कोई दिक्कत नहीं है, ओके। सो अब सेफ कहाँ है? सेफ है जो साइकोलॉजिकल लेवल होते हैं दोस्तों, चवालीस पाँच सौ का लेवल है, फिर चवालीस हजार का लेवल है। These are all the psychological support, okay. तो इनको देखते रहिएगा क्योंकि साइकोलॉजिकल सपोर्ट जब टूटता है तो अच्छा खासा नीचे गिरता है। उन्नीस पाँच सौ का सपोर्ट था, ओके, तो वो ब्रेक करने के बाद निफ्टी ने फिर जंप लिया, राइट। उन्नीस पाँच सौ का जो सपोर्ट ब्रेक किया था लेकिन उसके ऊपर ही बंद हुआ है, ठीक है ना। तो वो साइकोलॉजिकल सपोर्ट था, बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था, ठीक है ना। तो this was the analysis for Nifty 50 and bank Nifty दोस्तों, ओके। तो कल ये हैमर पैटर्न देखते हैं हमें बचाता है कि नहीं बचाता है। तो आराम से ट्रेड करिए, न्यूज़ नेगेटिव है तो थोड़ा वेट करेंगे न्यूज़ को शांत होने का, ठीक है ना। बाकी इंडियन इकोनॉमी इज बूमिंग और ग्लोबल जो भी बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने भी कोई ज़्यादा न्यूज़ को इतनी तवज्जो नहीं दी है, ओके। तो न्यूज़ नेगेटिव जब होती है तो मार्केट एकदम से धड़ाम से गिरता है, तो अगले दिन रिकवर भी कर जाता है। तो let's see tomorrow it recovers, then we will see, okay. Like comment share करिए, मुझसे जुड़ जाइए। Thanks for watching, thanks for your time. फिर अगले वीडियो में मिलता हूँ आपसे। थैंक यू वेरी मच, जय हिंद।